हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप बहुत अच्छे हैं। आई होप बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आजकल एक ना बहुत ही you know एक टॉपिक छिड़ गया है लिव इन रिलेशनशिप का। और तो सब लोग वीडियोस बना रहे हैं, कंटेंट मिला है भाई सबको, तो मैं कैसे पीछे रह जाऊँ, मुझे भी तो कंटेंट मिला है ना, मैं भी बना सकती हूँ। तो इस बात पे मैं आपसे बात करना वाली हूँ लिव इन रिलेशनशिप को लेकर। और मैंने आज एक ना वीडियो देखा, टाइटल देखा उसका कि शादी, मेरी दूसरी शादी से लोगों को इतना प्रॉब्लम क्यों है। तो आपकी दूसरी शादी से लोगों को प्रॉब्लम नहीं है, आपने जो लिव इन रिलेशनशिप पे आ, मुद्दा उठाया है ना, उससे लोगों को प्रॉब्लम है, जो कि अब आपने अपना स्टेटमेंट चेंज कर लिया, बहुत अच्छा हुआ चेंज कर लिया, क्योंकि लिव इन रिलेशनशिप को ना हमारी सोसाइटी में इज्जत से नहीं देखा जाता, इज्जत से नहीं देखा जाता। और आगे आपका भी एक बच्चा है, छोटा बच्चा है, वो भी आगे जाके जब ये वीडियोस आपके देखेगा और आ, देखेगा कि ये लिव इन रिलेशनशिप और ये सब, तो उसकी भी नज़र में कहीं ना कहीं आप गलत हो जाओगे, ठीक है? क्योंकि आगे जाके सबको ये समझ आने वाली है कि क्या चीज़ गलत है और क्या चीज़ सही है। वो अभी छोटा है तो उसको कुछ समझ नहीं है कि मेरी माँ क्या बोल रही है, क्या कर रही है, वो उसको समझ नहीं है। तो आप अपने बच्चे की नज़र में भी गलत साबित होगे आगे जाकर। और दूसरी बात, आपने तो बोला जो बोला, आपकी मम्मी ने भी बोला, आपकी माँ ने भी बोला, तो मुझे बड़ा शॉकिंग, मैं शॉक्ड हो गई सुन के कि आ, मतलब आंटी जी भी बोल रही हैं कि शादी आ, में बहुत खर्चा होता है और शादी करवाने से अच्छा लिव इन रिलेशनशिप है, आ, शादी के जैसे होती है, उसमें तलाक का भी कोई खर्चा नहीं अगर नहीं बनती है आपस में तो। माय गॉड, मतलब क्या सोच है, क्या सोच है ये, ये मैं नहीं समझती कि ये एक मैच्योर पर्सन की, एक माँ की सोच हो सकती है। माँ हमेशा ये सोचती है कि हमारे बच्चों को इज्जत मिले, सोसाइटी में इज्जत मिले और आगे जाके उनके नाम से हमें जाना जाए, ना कि बेइज्जत नाम से। बेइज्जत में भी नाम होता है लेकिन वो बेइज्जती वाला होता है, लोग बेइज्जती बेइज्जत करके नाम लेते हैं, लेकिन एक जो इज्जत वाला नाम होता है ना, उससे पेरेंट्स को अगर जब जाना जाता है ना तो बहुत खुशी मिलती है। तो आप वो काम कर रहे हो, करने जा रहे थे, अब मुझे नहीं पता, लेकिन आपने जो लिव इन रिलेशनशिप का टॉपिक उठाया था उससे आप बदनाम होते आगे जाके अपनी फैमिली के लिए भी, अपने बच्चों के लिए भी, और एक सवाल खड़ा कर देते। बहुत अच्छी बात है, आप सीख रहे हो, साड़ी पहनना सीख रहे हो, मुझे भी सीखनी है साड़ी, तो साड़ी मुझे भी नहीं आती पहननी, आप सीख रहे हो, तो ये सब बहुत अच्छी बात है। हम लोग अप्रिशिएट, जहाँ पे अप्रिशिएट करने वाली बात होती है ना, हम लोग अप्रिशिएट करते हैं, जहाँ पर गलत लगता है वहाँ पे गलत लग करते हैं। और आपको पता लग गया कि आपके वीडियोस कैसे वायरल होंगे, आप आप क्या डालोगे, कैसा कंटेंट लाओगे तो आपके व्यूज़ आएंगे, आपको ये पता लग गया है, क्योंकि पब्लिक भी यही सब देखना चाहती है जो कि पता है सभी को कि पब्लिक भी देखती है कि ऐसा क्या है, लेकिन उससे आप ये भी देखो कि सोसाइटी को क्या मैसेज जा रहा है, आप सोशली क्या मैसेज दे रहे हो लोगों को। शादी नाम के पवित्र रिश्ते को आप SHIT बोल रहे हो, जो कि हर एक लड़की का सपना होता है कि उसकी शादी हो, वो उसको एक अच्छा ससुराल मिले, एक कुछ उसको you know एक अपन पॉजिटिव थिंक रखते हैं ना, पॉजिटिव थिंकिंग रखते हैं ना, आप उनके मन में जो आगे आने वाली जनरेशन है उनके मन में आप एक वहम पैदा कर रहे हो कि शादी तो SHIT है, ऐसा हो जाता है वैसा हो जाता है, शादी मत करो, बस लिव इन रिलेशनशिप में रहो, जब मन चाहे पालो और जब मन चाहे तो छोड़ दो। चलो यार, एक बार इंसान जब बचपना होता है, छोटा मतलब you know maturity नहीं आती है, तब एक बार ये सारी बातें करो, ठीक है, सामने वाला समझ, सामने वाले को लगता है हाँ यार बचपना है, अभी अभी ये सारी चीज़ें नहीं समझते हैं, लेकिन अब तो आप एक बच्चे की माँ हो, अब तो समझो। प्लीज़ जहाँ पे गलत है उसको गलत बोलो, उसको गलत बोलो, बोलना सीखो। फ़ायदे के लिए या फिर आपको क्या बेनिफिट मिल रहा है सामने वाले से, सिर्फ उसके लिए मतलब मत रखो। फिर आगे जाके सोसाइटी का हाल ना बहुत ख़राब होने वाला है अगर ऐसे ही हो, हो गया तो। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा। मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए अगर आप नए हैं, और bell icon press कर दीजिए जिससे मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहे। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना।